जो बसपा घोसी उपचुनाव को लेकर अभी तक शांत बैठी हुई थी, अब वोटिंग से महज एक दिन पहले बसपा ने बड़ा सियासी दांव चल दिया है। हालांकि mayawati की ओर से कोई भी प्रत्याशी मैदान में न होने की वजह से सपा और भाजपा दोनों ही अपना रास्ता साफ समझ रही थी, लेकिन mayawati के इस दांव ने दोनों ही पार्टियों में हलचल मचा दी है। दरअसल बसपा का कहना है कि बसपाई या तो घर बैठेंगे और यदि बूथ तक जाएंगे तो नोटा ही दबाएंगे। वहीं बसपा के इस निर्णय से घोसी के सियासी रण में हंगामे जैसी स्थिति है, क्योंकि यहां नब्बे हजार से ज्यादा दलित वोटर हैं जो किसी भी चुनाव के परिणाम को प्रभावित करने की ताकत रखते हैं। आपको बता दें कि ghosi vidhan sabha उपचुनाव का प्रचार रविवार को समाप्त हो चुका है। वहीं 5 सितंबर को वोट डाले जाएंगे। इधर भाजपा और सपा के बीच आरोप प्रत्यारोप तेज हो चुका है। प्रदेश के उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक ने सपा पर तो सपा अध्यक्ष akhileshyadav ने भाजपा पर हमला बोला है। इसी बीच उपचुनाव में मतदान से पहले बसपा ने स-, बड़ा सियासी दांव चल दिया है। बसपाई या तो घर बैठेंगे और यदि बूथ तक जाएंगे तो नोटा दबाएंगे। बसपा के इस निर्णय से घोसी के सियासी रण में हंगामे जैसी स्थिति है। दरअसल पिछले चुनावों में भी बसपा उम्मीदवार को यहां से अच्छे खासे वोट मिलते रहे हैं। इस चुनाव को सियासी नजरिए से बेहद अहम माना जा रहा है और इसके दो मुख्य कारण हैं। एक तरफ जहां दारा सिंह चौहान सपा छोड़कर फिर से भाजपा के साथ आ गए हैं और यहां के चुनावी रण में ताल ठोक रहे हैं, तो दूसरा लोकसभा चुनाव 2024 से पहले हो रहे इस चुनाव को राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन यानी कि एनडीए बनाम इंडिया के रूप में देखा जा रहा है। चूंकि सपा प्रत्याशी सुधाकर सिंह को कांग्रेस रालोद का भी यहां समर्थन मिला है, तो इससे लड़ाई आमने सामने की हो गई है। दोनों ही गठबंधन इस बात को भली भांति जानते हैं कि इस चुनाव को जो जीतेगा उसका बड़ा मनोवैज्ञानिक लाभ मिलेगा। हालांकि बसपा और कांग्रेस ने इस चुनाव में अपना उम्मीदवार नहीं उतारा है। बसपा प्रदेश अध्यक्ष विश्वनाथ पाल कहते हैं कि पहले विधायकों को तोड़ने के लिए दल बदल कानून लाया गया, इससे दल बदल पर अंकुश लगाकर अब नई परिपाटी शुरू हो गई कि किसी सदस्य को इस्तीफा दिलाकर अपनी पार्टी में शामिल कर लो और फिर चुनाव लड़ा दो। इसका भार जनता पर जाता है। ऐसे चुनाव का हम बहिष्कार करते हैं। हमारे लोग चुनाव का बहिष्कार करेंगे, जो लोग जाएंगे वो भी नोटा दबाएंगे। अब आपको बताते हैं कि इस सीट पर बसपा के वोटर क्यों अहम हैं और क्या वजह है कि बसपा के इस एक फैसले से सपा और भाजपा खेमे में हलचल मची हुई है। दरअसल इस सीट पर बसपा के वोटर बड़ी भूमिका में हैं। बीते तीन चुनाव के नतीजे बताते हैं कि करीब नब्बे हजार से अधिक दलित मतदाताओं वाली सीट पर बसपा की पकड़ अब भी मजबूत है। 2022 में यहां बसपा प्रत्याशी वसीम इकबाल को चौवन हजार दो सौ अड़तालीस मत मिले थे। वर्ष 2019 के उपचुनाव में बसपा के अब्दुल कयूम अंसारी को पचास हजार सात सौ पचहत्तर वोट और 2017 में बसपा के अब्बास अंसारी को इक्यासी हजार दो सौ पचानवे मत मिले थे। ऐसे में बसपा का प्रत्याशी न होने के चलते मुस्लिम वोट बैंक पर सपा की नजर थी। आपको बता दें कि uttar pradesh की बहुचर्चित ghosi vidhan sabha सीट पर होने वाले उपचुनाव में अब धर्म ने भी एंट्री ले ली है। तमिलनाडु के सीएम स्टालिन के बेटे उदयानिधि की तरफ से सनातन धर्म को लेकर हुई टिप्पणी का असर घोसी में भी दिखा। चुनाव प्रचार के आखिरी दिन रविवार को विधानसभा क्षेत्र में रोड शो करने पहुंचे भाजपा सांसद और भोजपुरी स्टार मनोज तिवारी ने धर्म का राग अलापा और samajwadi party पर जमकर निशाना साधा। वहीं चुनाव प्रचार में पहुंचे मनोज तिवारी सनातन धर्म के मुद्दे पर विपक्ष पर जमकर बरसे। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि इंडिया के नेता और तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने ट्वीट करके कहा कि सनातन धर्म की डेंगू और मलेरिया से तुलना की है। उन्होंने कहा कि जब तक हम सनातन धर्म, हिंदू धर्म को समाप्त नहीं कर लेंगे, चैन से नहीं बैठेंगे। और यहाँ akhileshyadav उनको सपोर्ट कर रहे हैं।
अमर उजाला अब आपके टीवी पर भी। अपने स्मार्ट टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें अमर उजाला, चैनल सब्सक्राइब करें और देखें ताज़ा खबरें, वो भी एचडी क्वालिटी में। और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हर खबर हो आपके घर। अमर उजाला, निष्पक्ष, निर्भीक, निरंतर।